ताची जेन रतलाम से बहुत बढ़ी अप्रस्थित करते हो जानना चाहरी है नमस्तर प्रस्थित करते हो गुर्देव आज एक मस्तूर से पूछा कि इतनी मेहना सिर्फ धाई सो रोपे के लिए तो इसने अपना काम छोड़कर बड़े ही ब्यूटिफल बे में आंशर दिया जिनके पास सब कुछ होता है वो नींद का इंतियार करते हैं और नींद हमारे जैसे लोगों का इंतियार करती है आप लोग बाहरी खुशी दिखाते हो दुनिया को और हम भीतर से खुश रहते हैं क्योंकि आप जैसे बड़े लोग भाग से ज़्यादा और वक्त से पहले सब कुछ चाहते हो मजदूर महराश्त्री यह मजदूर कानवाओ का शंदूक बोल रहा है यह वो हमें सिखाना चाहता है कि बिइंग ब्रांडेड बिइंग लग्जिरियस होना बेकार है जो मेटर करता है वो है बिइंग ग्रांडेड बिइंग सेटिस्पाइड है क्या यह सही है बिइंग ब्रांडेड और बिइंग लग्जिरियस आजकल लोगों की ज़्यादा तर सोच हो गई है लेकिन बहुत अच्छी बात कही है कि मजदूर का संदेश हमें यह बता रहा है बिइंग ग्रांडेड और बिइंग लग्जिरियस बिइंग सेटिस्पाइड बस्तुता जीवन का मंत्र यही है मजदूर ने जो बात कही है बहुत मनन करने योग है लाखो कमाने वाले लोग नींद का इंतजार करते है पर दो ढाइसियों की मजदूरी करने वाले के लिए नींद इंतजार करते है बात समशने की है शवाल पैशों की मात्रा कानी है सवाल सोच का है जो मनुष संतुष्ट है उससे बड़ा धनी संसार में कोई दूसरा नहीं और जिसके हुर्दे में तृष्णा है उससे बड़ा दुखी कोई दूसरा नहीं आज के लोगों की कहानी बिल्कुल अलग है दो तरह का शुक होता है एक अभिप्राय का सुख और एक अनभूती का सुख अभिप्राय का सुख और एक अनभूती का सुख मतलब स्वैम को सुखी मानना और सुख का अनभू करना दोनों में अंतर है कि नहीं जादा तर धनी मानी लोग अपने आपको सुखी मानते हैं सुखी होते नहीं और जिनको हम लोग दुखी के रूप में देखते हैं, वे दुखी होते नहीं, सुख का अनभव करते हैं, दोनों में क्या अंतर है, अंतर बताओ, सुखी होने में और अपने आपको सुखी मानने में, अभिप्राय के सुख में और अनभूती के सुख में, क्या मौली का अंतर अनुभूती का सुख एक आजमी नंगे पाउं चल रहा है और उसके मन में कोई बिकल्प नहीं निश्चिंतिता से चल रहा है सनक तप रही है फिर भी वो मजे में चल रहा है और एक बेक्ती ब्रांडेट जूता पहना हुआ है और वो जूता उसे काट रहा है क्या हुआ ब्रांडेट जूता है जूता काट रहा है और एक नंगे पाउं चल रहा है सुख ही कौन पर मान कौन रहा जूते वाल तो यह जो बोलते ना बीइंग ब्रांडेट और लगजीरियस वालों का हाल यह है कास हम ग्रांडेट हो जमीन से जुड़े रहे और सटिस्पाइट रहे तो जीवन का मजा ही कुछ और होगा